कि किसी भी आर्टिकल का जो कॉस्ट प्राइस है वो x दिया हुआ है, इसको कह रहा है हंड्रेड परसेंट से मार्कअप किया गया, फिर कह रहा है कि इसको बारह सौ रुपये में बेचा गया बीस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद, तो बताना है x की वैल्यू क्या है, सेवन फिफ्टी। और ये मैं बता रहा हूँ कि ये while reading you have to calculate. अब मैं आपको दिखाता हूँ प्रोसेस क्या है, मेरे दिमाग में क्या चलता है जो इतनी जल्दी आंसर आ जाता है, वो सिखा देता हूँ। देखिए, जो भी प्रॉब्लम सॉल्विंग होती है, जब मैं फास्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात करूँ या फिर एक्सेलेंट प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात करूँ, उसमें बहुत बड़ा रोल होता है कि आप क्वेश्चन को कितना सिंप्लीफाई करके देख पाते हो। आपके लिए हंड्रेड परसेंट इंक्रीज का क्या मतलब है मुझे पता नहीं, मेरा मतलब है डबल हो जाएगा। अगर कोई नंबर एक है उसको आपने सौ परसेंट से बढ़ाया तो वो डबल हो जाएगा, टू हंड्रेड परसेंट से बढ़ाया तो वो तीन गुना हो जाएगा। तो this is my understanding of percentage increase. तो मार्कअप अगर सौ परसेंट है तो मुझे पता है कि नंबर कितना हो गया, डबल हो गया, टू हंड्रेड परसेंट हो गया। अब आप करो कि उस नंबर में हमने बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया है, तो देखो कोई नंबर टू हंड्रेड परसेंट हो गया, उसमें बीस परसेंट का डिस्काउंट आप दे रहे हो, तो वो नंबर हो गया one sixty percent of itself. जितना पहले था शुरुआत में कॉस्ट प्राइस उसका वन सिक्सटी परसेंट हो गया। और ये वैल्यू किसके बराबर है, बारह सौ। ये चीज़ मेरे दिमाग में आई और मुझे आंसर पता लग गया सेवन फिफ्टी होगा। क्यों? क्योंकि मैं ऑप्शंस को हमेशा देखता रहता हूँ, ऑप्शंस पे मेरी नज़र जाती है। आप मुझे बताओ कि अगर आपका वन सिक्सटी परसेंट ट्वेल्व हंड्रेड के बराबर है, ये दिख रहा है कि नहीं कि आपका जो वन परसेंट होगा वो क्लियरली दस से कम होगा? भाई वन परसेंट अगर दस तभी होता जब ये सोलह सौ होता, ये सोलह सौ से कम है, तो वन परसेंट अगर दस से कम होगा तो आपका जो आंसर है हंड्रेड परसेंट यानी कॉस्ट प्राइस वो थाउजेंड से कम होगी। सारे ऑप्शन थाउजेंड से बड़े बड़े दिए हुए हैं। तो मैं यहाँ डिवाइड करके अपना समय बिल्कुल ज़ाया नहीं करूंगा और ना ही मैं आपको बोलूंगा कि आप करो। ये बिल्कुल ओरली विजिबल था, वन सिक्सटी परसेंट अगर ट्वेल्व हंड्रेड के बराबर है तो हमारा एक परसेंट जो है कम होने वाला है दस से, तो आपका जो टोटल हंड्रेड परसेंट होगा, जो कॉस्ट प्राइस है वो सेवन हंड्रेड मतलब थाउजेंड से कम होगा। एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। कैलकुलेशन पूरी करनी ही नहीं है, दायरा हमेशा लिमिटेड रखोगे फटाक से आएगा। तो इस क्वेश्चन में जिसके बेहतर रिएक्शंस हैं इन स्टेटमेंट्स में वो क्वेश्चन जल्दी करेगा। ये मैटर नहीं करता है कि आपने मार्कअप के कितने सवाल लगा रखे हैं, हजार सवाल लगा रखे हैं, फर्क ही नहीं पड़ेगा। आप मार्कअप के दो सवाल भी करके जाओगे ना, अगर आपको परसेंटेज की अंडरस्टैंडिंग है ना, मार्कअप पता है बस क्या होता है, तो आपका रिएक्शन अगर बेहतर है कि भाई हंड्रेड परसेंट इंक्रीज का मतलब ट्वाइस, बस क्वेश्चन में कोई दम नहीं है, फिर फटाक से क्वेश्चन निकलेगा ओरली, पेन नहीं उठाना पड़ेगा आपको।